है is welcome back to my Youtube channel मैं आज आगई हूं ए हयर पारई में मेरे पार्त यह तो मैं इस था तर는 में आज आप लोग के सथ हेर पैक है भना है थी सारी मेरेधे हो र रचने में का जाने में ऑमस्कों मेरे थे और इसंद कौने हो राइगत करने में बहुत एजी है पैक को बनाना एक सु दो चीज की ज़रूत पढ़ेंगी आप लोगों को आप लोग प्लीज मैं जो भी आपको बताती हूं उसे फॉलो किजिएगा अच्छे से तो आपको बहुत अच्छा रिजर्ट आएगा इस पैक से इस पैक के हल से आपका हेर ग्रोथ भ यूजसे टोनी लगींगी एक से दो बार इस पेड के बाग्ते पार तो जाएज चलिए पताते हैं कैसे पैक को तयार करना है इस पैक को तयार करने के लिए आपको सबसे पहले एक बॉल में प्लिéri में क должно की कर लिया है फिर इसे में मुझे दो पेस्पूनियों अभाय करना है ज्यादी से मिक्स नहीं करना है और फिल लेना है कैस्टर आयल कैस्टर आयल हमें ज्यादा नहीं लेना है इsyब आपको हते में वह झाल सिरको यूज साथ यूजित करना है अगर आपको जल्दी रिजल्ट्ट जाहिए तो घर आप थोड़ा लेड भी एग़र प्रेजल्ट्ट्टू यह मतलब कि slowly slowly आपको चलना है तो वो भी ठीक है आप में एक बार से यूज़ कर सकते हैं तो मैंने एक चमर टीस्पून इसमें एक चमर से दिल दाल दिया है ओलाइब ओलाइब और कैस्टर ओल मैंने इसमें डाल दिया है तो इसे अब अच्छे से मिक्स कर लीजें इसे बहुत ही अच्छा स्मूध पैक आपको बनाना है इस तरह से अच्छे से मिक्स करते जाना है इसे अच्छे से मिक्स कर लीजें यह आपके हेयर ग्रोथ को भी प्रोमोट करेगा क्योंकि दही में प्रोटीन पाया जाता है इसलिए आपके हेयर स्टेशी साइनिंग और स्मूध भी हो जाएंगे गाइस और आपके हेयर ग्रोथ भी होगा कैस्टो और हमारे हेयर को थिक बनाता है और हमारा यह ग्रेसर हमारे करता है हमारे हें साइन लाता है और सबसी इसलिए जित्रा भी है जित्रा वी इनिट्स मिला अविलेबल होता है और इसे आपको श्रीप 10-15 मिन अपने हेर पर अपलाई करके छोड़ देना है आफ्टर सुखने के बाद इसे वच्छे से वच्छ कर लोगा अगर अपको इसकी पसंद आते हूं तो आप इसे छोड़ सकते हैं एक दिन के लिए अगर आपको इसकी पसंद ना हूं तो और किसी भी हर्वल सेंपू से जो मैंने आपको सेयर किया है आपको यूज़ कीजिए आपको बहुत अच्छे रिजर्ड मिलेगा तो गाईस इस पेक को आपको मैं लगाने का तरीका बता देती हूं आपको कुछ निकना है आपको इस पैक को लेना है और इस तरह आपको अपने हेयर टिप्स में इस तरह सबसे ज़्यादा हमारा डामेज हेयर होता है इस पोर्शन में तो आपको इस पोर्शन में इस तरह लगाना है और इस तरह इसरे खीचना है हलके हाथों से इस तरह तैली अपको करना हैं आपको इस तरह अपने 사री पैक को प ardम आप इस तरह करके आप सारे फिर को हैं आप सार क्यों कार मुझ करन आप आप जैसे वी कुषण में आप शिर्ञ श्रूल कुषण किद्धके वो अच्छे टेंप्रेचर में मतलब कि इसके नॉर्मल टेंप्रेचर कर लीजिए पुरा ठांडा नहीं होना चाहिए अपने एपने हेर प्लाइक करने पहले आपको पी बिल्कुल यह ध्यान रखिएगा आपको पोई भी यह बात नहीं बताएगा पर मैं आपसी यह सेयर कर रही हाँ बिलिब किजिए आपको डवल रिजर्ट मिलेगा और बहुत ही अच्छा आपको एपक्ट आएगा अपके लेयर पर तो गैस थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो जाएगा अपने रिजर्ट जरूर सेयर किजिएगा तो आई होप यू लाइक मैं वीडियो अप मै है आइन्हीं में मिलते हुँ नेκα स्विडियो मैं आपको बताऊंगी हैएर सिरोम यूस करने के लिए्पता हुआ एर सिर्म के निक्स्यवीडियों में सेयर करें घ्रधी हूं मिलते हुं नेक्सिव में व्यक्षन лай यृ,